नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बचपन से पेंसिल का उपयोग करते आ रहे हैं और कभी ना कभी हमारी नज़र उस पर लिखे कोड्स पर चली ही जाती है, जैसे कि H B, H, two H, two B वगैरह वगैरह। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इन सब के मतलब के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दरअसल पेंसिल पर लिखे कोड उसमें लगे ग्रेफाइट की क्वालिटी बताते हैं। यहाँ यह बताते चलें कि अक्षर H हार्डनेस को अंकित करता है, मतलब ग्रेफाइट जितना अधिक हार्ड होगा पेपर पर उतना ही कम लगेगा, अर्थात पेंसिल हल्की चलेगी। अगर पेंसिल 2H वाली है तो H वाली पेंसिल से ज़्यादा हल्की चलेगी। इसी प्रकार 3H, 4H से लेकर 9H तक की पेंसिल आती है। ठीक इसी प्रकार B ब्लैकनेस को बताता है, अर्थात जितना ग्रेफाइट मुलायम होगा पेपर पर भी उतना अधिक गहरा लगेगा, मतलब ज़्यादा डार्क होगा। B की जितनी डिग्री बढ़ती जाएगी पेंसिल उतनी ही ज़्यादा गहरी काली होती जाएगी। यह मानक B, 2B, 3B से लेकर 8B और 8B से नाइन डबल एक्स B तक होते हैं। सामान्य तौर पर हम HB pencil का उपयोग करते हैं, जो ना ज़्यादा हल्की होती है और ना ही ज़्यादा गहरी होती है, जो हमारी बचपन से साथी रही होती है और जिसने हमें लिखना सिखाया होता है। दोस्तों, एक नाम और है, चलते चलते उसे भी जान लेते हैं, और यह है F, जिसका मतलब होता है फाइन पॉइंट। यह पेंसिल पर्याप्त हार्ड होती है, जिसकी नोक देर तक नुकीली रहती है, लेकिन सामान्य ड्राइंग के लिहाज से यह हल्की चलती है। तो दोस्तों, ऐसे ही रोचक तथ्यों को जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाए।